नमस्ते दोस्तों ये वीडियो में हम देखनी जा रहा है अगर आप बासरी सीखना चाहते हो तो फर्स्ट लेशन आपको क्या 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 करना है कौन कौन से चीजों पर धैन देना है तो mostly दोस्तों फर्स्ट चीज होती है कि हम जब भी फ्लूट में एर डालते हैं तो हमारा ए इंबनेशन आप कितना मैच कर पाते हो इसी सबसे बाकी सब चीज़ें आगेगी तरही होती है जाती है तो अभी यहां पर हम जो सीखने वाले हैं सारे गमापाजनिसा कैसे बजाते हैं और उसके लिए जो फिंगर को पॉजेशन कैसा होना चाहिए ब्लोइंग कैसा करना है तो सबसे पहले बेसिक चीज़ पर आते हैं वह होती है ब्लोइंग हम इसमें एर कैसे डालेंगे और इसके लिए अपर्चर वगरा कैसा होना चाहिए वह हम यह वीडियो में देखने जा रहे हैं हम जब उसमें एर डालेंगे तो हमारा जो लिप्स का उपर का जो पॉजेश मेरा यह लिप्स के जैटली नीचे यहां पर आपको डाइग्राम भी दिखेगा थोड़ी देर में तो यह एकजटली यह वहल के नीचे आपने फ्लूट आना चाहिए फिर जब हम इसमें व्लोग करेंगी तो कैसे होगा अब मैंने एपर सिर देख मेरा कितना है अब कि यहां पर लगाया और ऐसा नीचे कर दिया कि टेक कर लेक्त मेरे इसकी नीचे आ रहे हैं आगया है अब है क्या करूंगा यह आप एपर्चर अपको जितना सभी रहेगा उतना सभी आवा जाएगा अगर यह पर से ज्यादा रखूंगा आप देख सकते हैं इतनी से जगा रखे जहां से एर जाएगा तो सबसे पहले चीज आती है कि आप जब उसमें डाल रहे हो आपका लिप्स के एपरचर के से होना चाहिए जैसे डाग्राम दिख रहे हैं वैसे उसमें ज्यादा से ज्यादा जाना चाहिए उससे बाहर चले जाएगी तो डेफिनिटली नौजी साउंड आएगा साउंड क्ल करना वह भी तानपूर के साथ करना उसमें भी टाइम लगा के देखना कि मैं कितने सेकेंद तक एक स्वर को कितना खीच पा रहा हूं यह सब चीजे होती है जिससे आपका ब्लोइंग का स्टैमेना भी इंपूर होता है और नौज कैंसलेशन का काम भी इसमें बढ़ जाता ह अटमेटिकली वह नौज का इंसलेशन भी आ जाता है तो इसके लिए हमें पहले से चीज क्या करना है कि ब्लोइंग का अपर्चर अच्छे सेट होना चाहिए इसके लिए मैंने यह सब चीजे समझने के लिए एक ओफलेंग कोर्स भी बनाया है यह कोर्स में आपका ब्लोइ तो इसमें हमने पहले देखा कि ब्लोइंग करने के लिए हमें अपर्चर कैसा चाहिए लिप्स का प्रिशुशन कैसा होना चाहिए दूस्तरी चीज आती है जब हम सारे गमा पदनिसा बजाते है अब यह वाला सबसे इंपोर्टन चीज है सारे गमा पदनिसा जब हम होगी यहां पर जाके लॉक रहेगी तो सारे गमा पदनिसा बजाना में आपको बहुत अंकमफेटेबल फील होगा फ्री नहीं लगेगा तो उसके लिए आपको यहां पर क्या करना है आप एक बार देख लेना देखो यह हमारा फिंगर का पोजिशन है समझो अगर हमने सार अभी तक मेरा यह वाला अभी जब में सारे गमा बजा रहा हूँ तो यह वाला कि यहां के उंगली उठा के रखाओ मैं ताकि मैं यह अगर समझो मैं यह लॉक कर दी यह तो यह तीन फिंग उंगलियों को मैं कितने अच्छे से मुझ कर नहीं पाऊंगा तो यह उपन तो सब होल क्लोजे और यह यहां पर यहां पर बज़ते समय हमें जरूरी नहीं है कि यह उंगली ऐसे रहने कोई प्रोब्लम नहीं आप कैसे पर रहेंगे यह दोनें भी जॉइंट रहेंगी यह सभी उंगलिया फ्लूट पर रहेंगी तो भी चलेगा मगर मगर इंपोर्टन पर धनीशा आएगा तब क्या होगा को हुट जाए अब्यृ जमार को किशे जरूब होगा अब कर नहीं कि यहां पर इससे दरह से नहीं जब जाएगे आप कैसे उठापाओगे इसके लिए इसको फ्री कर दो पहले आप यह वाली ली टिल फिंगर को फिर कैसे होगा कि अब तो कि अब तो कि अब तो कि अब तो कि कि अब तो समझ गे जब सारे गमा बजाना है तो यह वाली उपन रखना है इसको फिक्स करोंगे तो यह कमफर्टेबली ने बजा पाओगे पधनी सा बजाना है तो यह इसको उठा दो यह फ्री कर दो दो संवर्ब निकाल सारै कर निदर था तो मैंने यह क्यों को सिंग्लियों को आराम से यह कन कर पाए में से स्वर निकाल से उठाना है इसमें थर्ड चीज आएगी जो भी प्रैक्टिस करें हम मेट्रोनम के साथ करें ताल के साथ बीट के साथ तो कैसे होगा यहां रहेंगे और यह प्रॉपर क्लोज रहेगा यह खुला होगा सारे गर्म यह मां आइसा है नहीं हापनोट मां फिर पधनी सा फिर और और सेंट सानी धापा मांगरे सा अभी दोने में डिफ्रेंस क्या था आ रहो हो इससे बोलते और उसको और रहो हो बोलते जब आ रहो हो शुरू हो जाएगा तब आपको ज्यादा ताकत लगाने के जौरतने सा एक्तम नौर्मल ब्लो करके भी बन जाएगा तो यह सबसे इंपोर्टन चीज़ है और विगनर लेवल में इसमें भी और कुछ-कुछ प्रॉब्लम साते जो मैं आपको बताता हूँ आपको भी इंसर्ट प्रॉब्लम को आपने फेस किया रहेगा इसमें से पहला प्रॉब्लम होता है कि सारे जब हम बजाते हैं सारे जब बजने कोशिच करते हैं तो पर में क्या होता है कि अलग सा आवा जाता है ऐसा बचता है या फिर यह बचता है यह दो प्रॉब्लम हो सकते दोनों प्रॉब्लम का रिजन क्या है जब लोर में बज़ेगा तो फिंगर अगर सही रहेगा सही प्लेस्मेंट हुआ है तो एर अगर कम जाएगा तो लोर में जाएगा फिंगर अगर सही नहीं है और ब्लो प्रॉपर क्लोज सब फिंगर प्रॉपर क्लोज होना चाहिए यह मेरे के सामने बेटो ताके पता चलेगा आपको गलत कुछ कर रहे हैं फिर यह कि अ कि अ कि कि अ कि अ कि कि क तो इस तरह से उंगलियों पर कमाड लाना है तो आप को सबसे पहले बेसिक सोच चुप चीज़े में आपको बोला वह सब चीजों पर आपको पहले फोकस करना है उनको इंकम बनाना है कि विगिनर लेवल में मोचली तीन से चारी प्रॉब्लेम होते हैं एक तो होल्डिंग का प्रॉब्लेम आपके लिप्स का अपर्चर सही होना जिससे ब्लो सही चले उसके बाद प्रॉपर होल सब क्लोज होना चाहिए कि हर्मोनियम नहीं कि वह की प्रेस करने के बाद वही साउंड आएगा इसमें अगर यहां पर कुछ गडबड करो कि थोड़ा सा भी ओपन हो जाएगा तो नी में वह सकता है तो इसके लिए फिंगर का पोजिशन सही होना ब्लोइंग आपका अच्छा होना उसके बाद आप आपका सारे का मपाद रिसा क्लेर बजने का सुरू हो जाएगा और उसको लेना है तो आप अपने मिरर की ले सकते हो आप एकदम विगनर लेवल में हो और आपको सिखने की बहुत इच्छा है तो आपने मेरे ने इसके लिए एक आफ्लैंग कोर्स भी बनाया है जिसमें करना है और बहुत डीटेल में एकिसरेंग किया है जैसे यह तो डेमो के लिए मैंने वीडियो बनाया था वो वीक्टियो में मैने आप अक Exchange प्रिक्स करना एंडव कर लेंने के बाद सब चीजों के प्रैक्टेस करके तो डेफिनेंटली आप कहीं ना जाते हुए आप आराम से घर बैठे भी बास्तरी सिख सकते हो एक लेवल तक तो आप आराम से गारने वगर बाजाना आराम से इससे सिख जाओगे तो दोस्तों आज की वीडियो के लिए बस इतना ही मिलते हैं अगले वीड हुए आराम से जाना लयाग, एजर कुछाले वीडियोग्वार के लिए रायग.